हलो दोस्तों मैं हूँ प्यूश और टेक्निकल पैंडा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज अपने देखेंगे कोई भी मूवी में सब्टाइटल कैसे एड़ करें डेमो के लिए मैंने दे कुरूट्श मूवी आउन की है इसमें आप देख सकते हो इसमें कोई भ सब्टाइटल दूंडने का वो यह होता है कि आप मूवी का नाम कॉपी करते हो और गूगल में सर्च करते हो विद सब्टाइटल आपको गूगल सर्च रिजल्ट में डेता है बहुत सारे ओप्शिन्स आप कोई भी ऑप्शन पर क्लिक करते हो और वहां पे सब्टाइटल देते हैं, मिलते हैं और वो site जो होती है वो advertisement से भरी होती है आप click करते हो multiple pop-ups open होते हैं और आपके site में कुछ न कुछ viruses download हो जाते हैं तो ये था old तरीका अभी new तरीका ये है कि आप VLC player में दिखोगे views में download subtitle ये आपको तभी दिखता है जब आपका VLC player updated है तो आप पहले updated version लीजिए और click के download subtitle आप यहाँ पे देखोंगे subtitle language, यहाँ पे आप देखोंगे English, Hindi और multiple languages है जिससे आप select कर सकते हो आप यहाँ से Hindi भी select कर सकते हो लेकिन Hindi languages में subtitle बहुत कम होते है तो better to choose English यहाँ पे होता है title name आप जब इस पे click करोगे तो आपको यहाँ मिलेगे multiple subtitles अब आपको यह करना है कि आपका जो movie का नाम है same matching words के साथ में आपको srt subtitle file pick करना है तो यहाँ पे आप देख रहे हो the crudes 2013 720p blu-ray x264 dot srt तो यह आप choose करोंगे और click करोंगे download selection आपका system इसे download करेगा और आप folder में देख सकते हो srt file मतलब subtitle file आप देख सकते हो अभी आप जब वीडियो को play करोंगे तो आप देखोंगे कि यहाँ पे subtitle enable हो गए तो यह था पहला तरीका जो आप subtitle देख सकते हो add कर सकते हो directly vlc player से अब इसको अपन डिलीट करेंगे यह try again चायद में vlc player में open है इसलिए अभी try again डिलीट हो चुका है आप फिर से इसे movie को open कीजिए play कीजिए आप देखोंगे ऐसे subtitle निकल चुके है दूसरा तरीका है जो था search by name तो आप same views download subtitle movie name सेम रहेगा search by name यहाँ भी भी आप same तरीका same funda use करोंगे name जो रहेगा वो रहेगा आपके movie के name से matching और srt file download selection यह आपका system download करेगा और same folder में movie जहाँ पे थी आपको दिखेगी srt file आप अब movie को play करोगे आपके subtitle चल गया आपका subtitle movie में आ रहा है successfully तो यह थे दोनो बेस्ट वे vlc player से directly आपको जब subtitle add करना है ना ही google पे जाना है ना कुछ जाना है directly आपको download करना है but primary आपको यह चाहिए कि आपका vlc player updated चाहिए latest version चाहिए तो आपका यह subtitle आप directly download कर सकते हो through vlc player thank you दोस्तों और more videos के लिए देखते रही हमारा youtube channel आपकाल सकते हैं